Hello guys, welcome to my channel gadgets of ayurveda and health tips में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। इस video में हम आपको मोटापे से होने वाली बीमारियां और उनसे बचने के तरीके के बारे में जानकारी दे रही हूँ। उल्टा सीधा खान पान और गलत लाइफस्टाइल के चलते कई लोग मोटापे से पीड़ित हैं। हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार मोटापा एक ऐसी स्थिति है जो व्यक्ति को कई गंभीर बीमारियों का शिकार बना सकता है। अधिक मोटापा होने पर व्यक्ति की कार्य क्षमता धीमी हो जाती है। इस video में हम आपको मोटापे से बचने के तरीके और इससे होने वाली बीमारियों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। डाइटिशियंस भी बताती है कि मोटापा ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति का वज़न इतना ज़्यादा हो जाता है कि इसका बुरा असर उसकी सेहत पर पड़ने लगता है। जब भी कोई ज़्यादा कैलोरी का सेवन करती है तो ये अतिरिक्त कैलोरी फैट के रूप में शरीर में जमा होने लगती है। कैलोरी युक्त आहार, जंक फूड, कोल्ड ड्रिंक्स का अधिक सेवन करने और फलों और सब्जियों का सेवन कम करने से व्यक्ति मोटापे का शिकार हो सकता है। motapekekaran स्ट्रोक, कैंसर, प्रजनन क्षमता में कमी, दिल, ऑस्टियोआर्थराइटिस, टाइप टू डायबिटीज़, पित्ताशय की बीमारी, सांस, उच्च रक्तचाप, लीवर में मोटापा, नर्व डिसऑर्डर जैसी कई गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। वहीं अधिक वजन वाले पुरुषों में कोलोरेक्टल कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर विकसित होने का खतरा अधिक होता है। तनाव से भी मोटापा बढ़ता है। हेल्थ एक्सपर्ट्स की माने तो तनाव के कारण शरीर में कई हार्मोन्स का स्तर बढ़ जाता है, जिनमें एड्रेनालिन और कार्टिसोल प्रमुख है। इससे शरीर की कार्यप्रणाली प्रभावित होती है और पाचन तंत्र गड़बड़ा जाता है, जिससे मोटापा बढ़ता है। कुछ दवाइयों जैसे गर्भनिरोधक गोलियां, स्टेरॉयड हार्मोन, डायबिटीज़, अवसाद और ब्लड प्रेशर नियंत्रित करने वाली दवाइयों के कारण भी वेट बढ़ जाता है। मोटापा बढ़ाने में आनुवंशिक कारण भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता मोटे हैं, जिनकी मेटाबॉलिज्म की हार धीमी है या जिनको डायबिटीज़ है, उनको मोटापे की चपेट में आने की आशंका कई गुना बढ़ जाती है। अधिक मीठी और ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें, जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, चीनी से बनी हुई चीज़ों को ना खाएं। चीनी की जगह पर शहद का इस्तेमाल करें और फास्ट फूड्स खाने से बचें। शरीर के संतुलन को बनाए रखने के लिए भोजन कम खाएं और पौष्टिक आहार लें। रोज़ सुबह शाम एक्सरसाइज योगा करें, जिससे मोटापा नहीं बढ़ेगा। रोज़ सात से आठ घंटा नींद लेना चाहिए, क्योंकि उचित नींद लेने से शरीर की चर्बी कम होती है। तो गाइस, आज की वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना, ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।